मेरी माटी मेरा देश अभियान के लिए दुरंतो एक्सप्रेस आज nagpur मंडल से इकहत्तर अमृत कलश लेकर मुंबई होते हुए दिल्ली के लिए रवाना हुई। nagpur रेलवे स्टेशन पर संभागीय आयुक्त विजय लक्ष्मी बिदारी ने अमृत कलश ले जाने वाले स्वयंसेवकों को गुलाब के फूल देकर सम्मानित किया। nagpur, वर्धा, चंद्रपुर, गढ़चिरौली, गोंदिया और भंडारा जिलों के एक सौ बयालीस स्वयंसेवकों के साथ सभी अमृत कलश रेल द्वारा मुंबई भेजे गए। कलेक्टर डॉक्टर विपिन इटनकर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी सौम्या शर्मा, मंडल रेल प्रबंधक तुषारकांत पांडे, रेलवे स्टेशन प्रबंधक आशुतोष श्रीवास्तव, विकास उपायुक्त कमल किशोर फुटाने, नगर निगम के उपायुक्त सुनील लहाने, उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी कपिल कल्लुदे, मंडल समन्वयक छत्रपाल पटले सहित प्रशासनिक विभिन्न विभागों के अधिकारी रवाना हुए। रेलवे स्टेशन पर मौजूद रहे भारत माता की जय, वंदे मातरम और मिट्टी को नमन, वीरों को वंदन जैसे नारों से रेलवे स्टेशन क्षेत्र देशभक्ति में हो गया। राज्य के सभी अमृत कलशों का 27 अक्टूबर को मुंबई के आजाद मैदान में पूजन किया जाएगा और उन्हें दिल्ली भेजा जाएगा। मुख्य समारोह 31 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में दिल्ली में होगा। मेरी माटी मेरा देश अभियान में अमृत कलश के माध्यम से खंड में एकत्र की गई मिट्टी को देश के लिए बलिदान देने वाले शहीदों के सम्मान में दिल्ली में कर्तव्य पथ पर बनाई जा रही अमृत वाटिका में अर्पित की जाएगी। इसके लिए संभाग के सभी तालुकाओं से तिरसठ अमृत कलश, नगर परिषद और नगर पंचायत के प्रत्येक जिले से छह छह और nagpur और चंद्रपुर नगर निगम से एक एक इकहत्तर अमृत कलश एक सौ बयालीस स्वयंसेवकों के माध्यम से भेजे गए थे। अमृत यात्रा के लिए संभाग के सोलह लाख अट्ठावन हजार परिवारों से अमृत कलश से मिट्टी एकत्रित की गई। इसमें nagpur नगर निगम के दस लाख एक हजार तीन सौ इक्यावन परिवार, चंद्रपुर नगर निगम के पैंतीस हजार दो सौ तिरालीस परिवार, संभाग के सतहत्तर नगर परिषदों और नगर पंचायतों के तीन लाख सैंसठ हजार एक सौ आठ परिवार और तिरसठ तालुका के सोलह लाख अट्ठावन हजार परिवार शामिल हुए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।